नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इन्फिनिटी नॉलेज में। तो दोस्तों, DRDO के साइंटिस्ट की साइड से एक ऐसा कमाल किया गया है जिसकी वजह से भारत पूरी तरीके से आत्मनिर्भर बन जाएगा और जो भारत दूसरे देशों से हथियार लेता था, अब वो निर्भरता भी खत्म हो जाएगी। और दोस्तों, भारत ने जो ये हथियार बनाया है, इस हथियार ने एक world record भी कायम किया है। तो दोस्तों, न्यूज़ ये निकलकर सामने आई है कि भारत ने एक एटीजीएस तोप का निर्माण किया है, जिसके जिसके टेस्ट और ट्रायल्स भारत की साइड से चालू कर दिए गए हैं। वैसे अब से करीब तीन से चार महीने पहले भी भारत ने इसके ट्रायल्स को मंजूरी दी थी और इसके ट्रायल्स भारत की साइड से चालू भी कर दिए गए थे, लेकिन उस टाइम इस एटीजीएस तोप की बैरल फट गई थी, जिसकी वजह से इसके ट्रायल्स को रोकना पड़ा था। लेकिन भारत की साइड से इसमें मॉडिफिकेशन किया गया, उसके बाद दोबारा से फिर इसके सभी के सभी ट्रायल्स स्टार्ट कर दिए गए हैं और उम्मीद ये की जा रही है कि जल्द से जल्द इसके सभी के सभी टेस्ट सक्सेसफुल हो जाएंगे। और अगर ये सभी के सभी टेस्ट सक्सेसफुल रहते हैं तो भारतीय सेना इसे जल्द से जल्द खरीदेगी। वैसे देखा जाए तो आज तक भारत के पास ज़्यादा से ज़्यादा जितनी भी तोपें हैं वो बाहर देशों से ली गई हैं और फिलहाल के टाइम में जो भारत तोप बनाता है उनकी क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं होती है, जिस वजह से भारत को ये तोपें बाहर से लेनी पड़ती है। लेकिन DRDO के scientist की तरफ से ये इतनी बेहतरीन तोप बनाई गई है कि जो इसने अपना world record बनाया है वो यह है कि जब इस एटीजीएस से कहीं पर भी हमला किया जाता है तो 48 किलोमीटर तक ये एटीजीएस तोप मार कर सकती है। और देखा जाए तो ये अपने आप में सबसे बड़ा world record है। और अगर इस तोप के जल्द से जल्द सभी के सभी टेस्ट सक्सेसफुल होते हैं तो भारतीय scientist का दबदबा हर देश के अंदर होगा। ऐसा इसलिए है दोस्तों क्योंकि भारत की निर्भरता दूसरे देशों पर बहुत कम हो जाएगी और भारत मेड इन इंडिया बने हुए ही हथियार अपनी सेना में शामिल करेगा, जिस वजह से भारत को आने वाले टाइम में बहुत ज़्यादा फायदा होने वाला है। और आने वाले टाइम में भारत इस एटीजीएस तोप को दूसरे देशों को भी एक्सपोर्ट कर सकता है। और देखा जाए तो हथियार मार्केट एक वो मार्केट होती है जो आपको दूसरे देश से बिल्कुल कैश में पैसा ला के देती है। और जो देश जिस भी कंट्री से हथियार खरीदता है उसे उस देश के साथ बिल्कुल फ्रेंडली रहना पड़ता है, क्योंकि अपने हथियार का मेंटेनेंस जिस देश ने वेपन खरीदा है उसी देश से कराना पड़ता है। और आने वाले टाइम में ये एटीजीएस तोप भारत का दबदबा हर देश में बनाएगी। Thanks for watching this video, have a good day.